स्वागत है आप सभी साथियों का drishtipcs के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सलमान और हमारा आज का जो प्रोग्राम है यानी कि स्टेट एटलस, इसमें हम आज मध्य प्रदेश राज्य में बीते हफ्ते जो भी खबरें सुर्खियों में रही और उन खबरों के आधार पर राज्य के ऐसे स्थान जिनके ऊपर मानचित्र से लेकर के कोई सवाल आगामी परीक्षा में बनाया जा सकता है तो उनके ऊपर चर्चा करेंगे। एपिसोड की शुरुआत करने से पहले पिछले एपिसोड में जो अभ्यास प्रश्न आप सभी के लिए दिया गया था उसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं, फिर एपिसोड की शुरुआत करते हैं। तो सवाल पूछा गया था, दिए हुए कथनों पर विचार करें। पहला कथन था, मध्य प्रदेश को नदियों का ससुराल कहा जाता है। और दूसरा कथन था, चंबल राज्य की सबसे बड़ी नदी है। पूछा था उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो इसे नदियों का ससुराल नहीं बल्कि इसे नदियों का मायका कहा जाता है, क्योंकि यहां से बहुत सारी नदियों का उद्गम होता है। वहीं अगर चंबल की हम बात करें तो चंबल राज्य की सबसे बड़ी नदी ना होकर के बल्कि नर्मदा जो है मध्य प्रदेश राज्य की सबसे बड़ी नदी है, जो कि राज्य में अमरकंटक से उद्गमित होकर के पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होती है और नर्मदा को ही मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। तो नर्मदा के बाद चंबल का नंबर आता है, उसके बाद सोन, फिर ताप्ती, इस तरह से घटते हुए क्रम में इन नदियों की लंबाई है। तो इनकी अगर हम बात करें चंबल की, तो चंबल जो है इंदौर स्थित जानापाव पहाड़ी से उद्गमित होती है और फिर ये उत्तर की ओर प्रवाहित होते हुए राजस्थान राज्य में प्रवेश करती है और फिर से एक बार पुनः मध्य प्रदेश में प्रवेश करते हुए आगे जाकर के यमुना नदी में मिल जाती है। वहीं अगर नर्मदा की हम बात करें जो कि सबसे बड़ी नदी है, तो ये अमरकंटक में के समीप से जो जिला है अनूपपुर, वहां से उद्गमित होती है और कुछ ये इस तरह से पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होते हुए राज्य से बाहर निकल करके गुजरात राज्य में प्रवेश कर जाती है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये डी वाला हो जाएगा, क्योंकि कोई भी कथन सही नहीं है। तो डी वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। और जिन विद्यार्थियों ने डी ऑप्शन उत्तर में दिया था कमेंट सेक्शन में, उनका उत्तर बिल्कुल सही है। जिन विद्यार्थियों ने इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया था या अभ्यास प्रश्न में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तो वो इसमें जरूर पार्टिसिपेट करें, जिससे कि उनका स्वयं का भी आकलन हो सके कि उनकी तैयारी कहां तक हो चुकी है और अभी उनको अभी कितनी और तैयारी करनी बाकी है। तो ये रहा अभ्यास प्रश्न का जवाब। आइए शुरू करते हैं इस एपिसोड को और देखते हैं पहली खबर क्या है।
खबर है, 17वां प्रवासी भारतीय दिवस अगले वर्ष जनवरी 2023 में इंदौर में होगा आयोजित। प्रवासी भारतीय दिवस की अगर हम बात करें तो ये प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को आयोजित किया जाता है। इसमें मुख्य रूप से ऐसे प्रवासी भारतीय जिन्होंने देश के विकास में विशेष योगदान दिया है, उनके योगदान को चिन्हित करने के लिए इसका आयोजन किया जाता है। और अगर इसके आयोजन के पीछे हम मुख्य बात करें तो वर्ष 1915 में 9 जनवरी के ही दिन महात्मा गांधी जो है अफ्रीका से लौट करके भारत आए थे, इसीलिए 9 जनवरी को यह दिवस मनाया जाता है। तो इस बार भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन जो है इंदौर में हो रहा है। तो इससे संबंधित सवाल बनाया गया है, मालवा की गंगा का उद्गम किस पहाड़ी से होता है? विकल्प है काकरी बरड़ी पहाड़ी, जाना पाव पहाड़ी, राजपीपला की पहाड़ी या सबसे अंत में है अजंता पहाड़ी। तो यहां पर एक हिडन क्वेश्चन है, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि वह कौन सी नदी है जो कि मालवा की गंगा के नाम से प्रसिद्ध है। तो मालवा की गंगा के नाम से जो नदी प्रसिद्ध है वो क्षिप्रा नदी है। और क्षिप्रा नदी की अगर हम उद्गम की बात करें तो ये इंदौर जिले में काकरी बाड़ी पहाड़ी से उद्गमित होती है और उत्तर की ओर प्रवाहित होते हुए ये मंदसौर जिले में चंबल नदी से जाकर के मिल जाती है, यानी कि ये जो है चंबल की सहायक नदी है, ये मंदसौर जिले में चंबल से जाकर के मिल जाती है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न से पहले एक बार खबर को देखते हैं। खजुराहो में 8वें खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का शुभारंभ। अभी हाल ही में छतरपुर स्थित खजुराहो में 8वां खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। इस फिल्म फेस्टिवल आयोजन का मुख्य जो उद्देश्य है वो सिनेमा और साहित्य कला के संरक्षण और संवर्धन को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। तो इससे संबंधित सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। एक तरफ जलप्रपात दिए हुए, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति दी हुई है, यानी कि वो जलप्रपात राज्य में कहां पर स्थित है और हमें इनमें से चुनना है कि कौन सुमेलित नहीं है। तो जलप्रपात है झाड़ीदास, पांडव, लक्ष्मणधारा और रने हैं। तो वही स्थान दिए हुए इंदौर, पन्ना, अनूपपुर और टीकमगढ़। तो झाड़ीदास जलप्रपात की अगर हम बात करें तो ये इंदौर में स्थित है, यानी कि इसका सुमेलन सही है। वहीं पांडव की अगर हम बात करें, पांडव जलप्रपात की, ये पन्ना में स्थित है। वहीं लक्ष्मणधारा की अगर हम बात करें तो ये अनूपपुर में स्थित है। और रनेह की हम बात करते हैं तो ये टीकमगढ़ में स्थित ना होकर के बल्कि छतरपुर में स्थित है। तो यानी जो डी वाला विकल्प है हमारा यही सुमेलित नहीं है और ये इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आइए इन जिलों की स्थिति को एक बार मानचित्र पर देख लेते हैं। इंदौर की अगर हम बात करें तो इंदौर की स्थिति कुछ यहां पर है। वहीं पन्ना की अगर हम बात करें तो पन्ना की स्थिति कुछ ये रही। अनूपपुर की बात करें तो अनूपपुर की स्थिति कुछ ये रही। वहीं जो विकल्प में जो सुमेलित नहीं था टीकमगढ़, अगर टीकमगढ़ की स्थिति को हम देखें तो टीकमगढ़ कुछ ये स्थिति रही जो कि सुमेलित नहीं था, यानी ये विकल्प सही नहीं था, बल्कि छतरपुर सही उत्तर होगा। तो छतरपुर की अगर स्थिति देखते हैं तो ये टीकमगढ़ के पूर्व में स्थित है और पन्ना के पश्चिम में, यानी पन्ना और टीकमगढ़ के मध्य में जो जिला स्थित है वो छतरपुर है और यही बिल्कुल सही है। यहीं पर रनेह जलप्रपात स्थित है। इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहा डी। चलते हैं आगे की तरफ। अगली खबर है, बैतूल में माचना नदी पर बने माचना एनीकट के समीप नगर पालिका वॉच टावर की तरह 12 फीट ऊंचा सेल्फी पॉइंट बनाएगी। बैतूल जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए माचना नदी के पास जो वॉच टावर बनाया गया है उसी के पास एक और सेल्फी पॉइंट बनाया जाएगा, जिसकी वजह से ये जो जिला है वो जो वहाँ पर आसपास के लोग हैं उनमें खुशी का माहौल है। साथ ही साथ इसके पीछे एक कारण और भी है कि जिससे कि बैतूल जिले में जो पर्यटन है उसको बढ़ावा दिया जा सके। अन्य राज्य के जो भी पर्यटक आते हैं यहाँ पर बैतूल जिले में स्थित जो भी पर्यटन से संबंधित स्थान है उनको किस तरह से और अधिक उसमें विकास करके लोगों को आकर्षित किया जाए, इसका भी एक उद्देश्य रखा गया है। तो सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम विंध्याचल पर्वत से नहीं होता है? विकल्प है ताप्ती, बेतवा, सोन और नर्मदा। तो अगर हम मानचित्रों को देखें, जैसे कि अगर हम यहाँ पर मानचित्र को देखें तो ये वाला जो पोर्शन है हमारा, ये जो पूरा का पूरा पोर्शन है ये विंध्याचल पहाड़ी का या विंध्याचल पर्वतमाला का पूरा का पूरा ये पोर्शन है। और इसके अंतर्गत जैसे कि आप सभी देख सकते हैं बेतवा नदी दिखाई दे रही है, ये बेतवा का उद्गम जो है इसी से हो रहा है। उसके बाद अगर सोन की बात करें तो सोन नदी भी यहीं से उद्गमित हो रही है। नर्मदा की अगर हम बात करते हैं तो नर्मदा भी जो है अमरकंटक से निकलती है, जहां पर विंध्याचल पर्वतमाला का विस्तार देखा जाता है। तो इस तरह से कुल मिलाकर के जो विकल्प में बचता है ताप्ती नदी बच जाती है। तो अगर ताप्ती नदी की हम बात करें तो ये बैतूल में स्थित मुल्ताई नामक स्थान से उद्गमित होती है और ये विंध्याचल पर्वतमाला के नीचे, यानी कि विंध्याचल पर्वतमाला जो है वहां से इसका उद्गम नहीं होता है। इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा। अगर इसको मानचित्र पर हम देखें तो जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं कि ये बैतूल जिला है ये जो है, और यहीं पर मुल्ताई नामक स्थान से इसका उद्गम होता है और ताप्ती नदी भी नर्मदा की भांति जो है पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। चलिए आगे चलते हैं। अगली खबर है, Shivpuri के माधव नेशनल पार्क में टाइगर सफारी के लिए भी कवायद शुरू, जमीन चिन्हित। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में कूनो पालपुर में, जो कि श्योपुर में स्थित है, कूनो पालपुर जो अभ्यारण्य है, वहां पर नमीबिया से कुछ चीते ला करके रखे गए हैं और उसी के तर्ज पर आगामी जो चीते आने वाले हैं भारत में विदेश से, उनको संभवतः Shivpuri स्थित माधव नेशनल पार्क में रखा जाएगा। और इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर टाइगर सफारी को बढ़ावा देने के लिए जमीन चिन्हित कर ली गई है। तो सवाल पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? विकल्प दिया है राजगढ़, रतलाम, उज्जैन एवं Shivpuri. तो इसके लिए हमें मानचित्र का ध्यान होना बहुत ही आवश्यक है, तभी हम लोकेट कर पाएंगे कि वो कौन सा जिला है जो कि कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। सवाल इस तरह से भी बनाया जा सकता था कि वह कौन सा जिला है जो कि कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है। तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश राज्य में किन किन जिलों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। तो उसको एक बार अगर मानचित्र पर हम देखें तो यहां से हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं रतलाम, आगरमालवा, उज्जैन, राजगढ़, भोपाल, सीहोर, विदिशा, रायसेन, सागर, दमोह, कटनी, जबलपुर, उमरिया एवं शहडोल जिले से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। तो यहां पर जो विकल्प दिया हुआ है रतलाम दिया हुआ है, तो रतलाम बिल्कुल भी नहीं होगा। वहीं राजगढ़ उज्जैन की अगर स्थिति को देखें तो राजगढ़ ये स्थित रहा, वहीं उज्जैन की स्थिति को अगर देखें तो उज्जैन ये रहा, यानी उज्जैन और रतलाम के मध्य से ही लगभग गुजर रही है। और राजगढ़ की बात करते हैं तो राजगढ़ का जो दक्षिण वाला इलाका है वहां से होकर के कर्क रेखा गुजर रही है। और प्रश्न में पूछा गया है उत्तर में, तो उत्तर की बात है, यानी कि ये जो जिले हैं, जितने भी ये जो जिले हैं ये कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, लेकिन विकल्प में कौन सा जिला दिया हुआ है? Shivpuri दिया हुआ है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा, क्योंकि अगर हम Shivpuri की स्थिति को देखते हैं तो Shivpuri ये यहां पर स्थित है, जो कि कर्क रेखा के काफी ज्यादा ऊपर है, यानी कि उत्तर की दिशा में ये स्थित है।
चलिए आगे चलते हैं। खबर है, इंदौर में आयोजित होगा अगला ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मेलन। वर्ष 2023 में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन जो है जनवरी में किया जाएगा और इसके लिए अभी हाल में यूएसए के जो उद्योगपति है, विभिन्न उद्योगपतियों के साथ ही साथ जो भी राज्य के सांसद हैं उनसे चर्चा की है वर्तमान मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश ने, जिससे कि ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में जो भी उद्योगपति यहां पर आएंगे इस बैठक में और जो भी कंपनियों के सीईओ वगैरह यहां पर मिलेंगे, उनसे बात करके मध्य प्रदेश राज्य में किस तरह से निवेश को आकर्षित किया जाए, उसको बढ़ावा देने के लिए इन्होंने हाल फिलहाल में यूएसए के उद्योगपतियों से और साथ ही साथ मध्य प्रदेश राज्य के जो भी सांसद हैं उनसे चर्चा की है। तो सवाल बनाया गया है, पश्चिम से पूर्व की ओर नदियों का सही क्रम है। पश्चिम से पूर्व की ओर यहाँ पर चार नदियां दी हुई हैं जिन्हें कि अलग अलग क्रम में व्यवस्थित किया गया है और कोई एक क्रम जो है इन चारों विकल्प में से सही है जिसे कि हमें बताना है। तो बात कर रहा है पश्चिम से पूर्व की ओर और नदियां कौन कौन सी हैं? चंबल, क्षिप्रा, पार्वती और काली सिंध। तो पश्चिम से पूर्व की ओर अगर हम देखें, ये वेस्ट पश्चिम, ये ईस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो हमें पश्चिम से पूर्व यानी इस दिशा में बताना है। तो अगर हम मानचित्र में देखें तो यहां पर हम देख सकते हैं कि सबसे पहले चंबल नदी आएगी, उसके बाद क्षिप्रा, उसके बाद काली सिंध और पार्वती। यहां पर इस मानचित्र में क्षिप्रा की जो है वो कुछ इस तरह से यहां पर होगी। अगर दूसरे मानचित्र में देखें तो हमें स्थिति क्लियर हो जाएगी। ये यहां पर देखें चंबल नदी ये है जो कि इंदौर से उद्गमित होती है और क्षिप्रा भी जो है इंदौर से ही उद्गमित होती है, यानी कि कुछ यहां से उद्गमित होती है और आगे जाकर के मंदसौर जिले में चंबल नदी से मिल जाती है। तो यानी कि जो पहले उद्गम की अगर हम बात करेंगे, जो पश्चिम की ओर क्रम होगा वो चंबल का हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा क्षिप्रा का, उसके बाद काली सिंध और सबसे अंत में पार्वती। तो चंबल, क्षिप्रा, काली सिंध ये वाला विकल्प नहीं होगा, काली सिंध ये भी नहीं होगा, चंबल, क्षिप्रा, काली सिंध, पार्वती, यानी कि जो सी वाला विकल्प है इस प्रश्न का ये बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यानी कि पश्चिम से पूर्व की ओर तीसरा वाला जो विकल्प है वो नदियों का बिल्कुल सही क्रम इस प्रश्न में दिया गया है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं।
खबर है प्रोफेसर मनीषा शर्मा का राजा वीर सिंह देव पुरस्कार के लिए चयन। अभी हाल ही में साहित्य अकादमी मध्य प्रदेश परिषद के द्वारा वर्ष 2019 के लिए अखिल भारतीय और प्रादेशिक स्तर पर जो भी पुरस्कार है उसकी घोषणा की गई है और इसके अंतर्गत प्रोफेसर मनीषा शर्मा को जो है उनके उपन्यास ये इश्क के लिए इनका नाम चयनित किया गया है। और ये जो पुस्तक है यानी ये जो उपन्यास है ये मुख्य रूप से युवा वर्ग के ऊपर अपना ध्यान केंद्रित करती है। तो सवाल बनाया गया है, दिए हुए कथनों पर विचार करें। नर्मदा घाटी के पश्चिम में लाल मिट्टी पाई जाती है। नर्मदा घाटी क्षेत्र को अर्थव्यवस्था की रीढ़ कहा जाता है। पूछा है उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो नर्मदा घाटी के पश्चिम की अगर हम बात करें तो जैसा कि हम यहां पर देख सकते हैं ये सोन और नर्मदा घाटी दिखाया जा रहा है और इसके पश्चिम की बात कर रहा है, यानी कि ये वाला जो हिस्सा होगा ये पश्चिम हो जाएगा और ये पूर्व हो जाएगा। तो इस तरफ की मृदा की बात कर रहा है कि लाल मिट्टी पाई जाती है। तो अगर मिट्टी की हम बात करें यहाँ पर तो ये पश्चिम की ओर ना होकर के बल्कि पूर्व की ओर स्थित है, यानी लाल पीली मिट्टी की स्थिति की अगर हम बात करें तो ये पूर्व की ओर है, ना कि पश्चिम की तरफ। अगर पश्चिम की हम बात करें यानी इस तरफ की हम बात करते हैं, जो पूरा का पूरा एरिया है ये पूरा जो है काली मिट्टी का एरिया क्षेत्र है। यानी अगर हम पश्चिम की बात करते हैं तो यहाँ पर काली मिट्टी की बाहुल्यता देखी जा सकती है। तो इस तरह से ये जो पहला कथन है ये गलत हो जाता है। वहीं अगर नर्मदा घाटी क्षेत्र को अर्थव्यवस्था की रीढ़ की बात करते हैं तो ये कथन बिल्कुल सही हो जाता है, क्योंकि नर्मदा घाटी का जो प्रवाह क्षेत्र है वहां पर सिंचाई की उत्तम व्यवस्था है, जिसकी वजह से वहां पर विभिन्न प्रकार की जो फसलें हैं उनका उत्पादन काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ इस क्षेत्र में अगर हम बात करें, चूंकि काली मिट्टी है तो यहाँ पर कपास और मूंगफली का उत्पादन काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ये बी वाला हो जाएगा, यानी कि कथन 2 जो है बिल्कुल सही है। अगली खबर है, सीधी रीवा मार्ग में स्थित छुहिया घाटी में एक और टनल का निर्माण। अभी हाल ही में सीधी रीवा मार्ग पर स्थित मोहनिया टनल का भी निर्माण किया गया है, जिसका कि उद्घाटन संभवतः 10 दिसंबर को किया जाएगा। अब चूंकि एक और टनल का निर्माण कर दिया गया है, टनल है, इसकी वजह से बाण सागर बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना जो है उससे संबंधित या उसके आसपास के जो क्षेत्र है, खासकर अगर हम सतना और रीवा की बात करते हैं तो वहां पर जो भी लोग रह रहे हैं उनकी भूमियों के सिंचाई के लिए इसका लाभ मिल सकेगा इस टनल के माध्यम से। तो लिहाजा ये जो पूरा का पूरा एरिया है सीधी रीवा सतना का, वो चर्चा में बना हुआ है। तो इससे संबंधित सवाल बनाया गया है, कोल जनजाति मुख्य रूप से राज्य के किस जिले में निवास करती है? श्योपुर, ग्वालियर, सीधी या Shivpuri? यहां पर चार जिले दिए हुए हैं। अगर कोल जनजाति की हम बात करें तो यहां पर सर्वाधिक संकेंद्रण जो है कोल जनजाति का सीधी जिले में है दिए हुए विकल्पों में। वहीं अगर श्योपुर, ग्वालियर और Shivpuri की हम बात करते हैं, इन तीनों की अगर हम बात करें, इसकी, इसकी और इसकी, तो यहां पर जो है मुख्य रूप से शहरिया जनजाति निवास करती है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, सीधी हो जाएगा। सीधी की स्थिति को अगर हम मानचित्र पर देखें कि सीधी की स्थिति कहां पर है, सीधी मध्य प्रदेश के पूर्वी जिलों में से एक जिला है जिसकी स्थिति कुछ ये रही। इस प्रश्न का सही उत्तर सी वाला हो जाएगा, सीधी हो जाएगा, जहां पर कोल जनजाति मुख्य रूप से निवास करती है। वहीं श्योपुर, ग्वालियर और Shivpuri की बात करें तो यहां पर सहरिया जनजाति का संकेंद्रण देखा जाता है, यानी कि यह जनजाति इन जिलों में अधिकता से या बाहुल्यता के साथ निवास करती है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। अगली खबर है NH-39 यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग 39 में बनी मध्य प्रदेश की सबसे लंबी सुरंग। अभी जैसा कि पिछले प्रश्न में मैंने जिक्र किया कि मोहनिया टनल का निर्माण किया गया है, तो ये उसी टनल की बात की जा रही है जिससे कि जो सीधी और रीवा और सतना के आसपास के लोग हैं वहां पर इसकी वजह से काफ़ी चर्चा बनी हुई है उन लोगों में, और इसका उद्घाटन जो है अभी हाल ही में 10 दिसंबर को किया जाएगा। तो इससे संबंधित सवाल बनाया गया है, दिए गए कथनों पर विचार करें। राष्ट्रीय राजमार्ग 30 रीवा, जबलपुर और डिंडोरी जिले से होकर गुजरता है या उत्तराखंड को आंध्र प्रदेश से जोड़ता है। पूछा गया है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो राष्ट्रीय राजमार्ग अगर 30 की हम बात करें, इसको अगर मानचित्र पर देखा जाए तो राष्ट्रीय राजमार्ग 30 यहाँ पर कुछ इस तरह से है और यहाँ पर ये जो जिला है ये रीवा है। ये रीवा से होता हुआ आगे बढ़ता है जबलपुर के पास, ये जबलपुर स्थिति रही। फिर इसके बाद ये यहाँ से मुड़ करके मंडला होते हुए मध्य प्रदेश के बाहर ये राजमार्ग निकल जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख सकते हैं रीवा, जबलपुर और मंडला तीन जिले से ये होकर के गुजरता है। डिंडोरी की स्थिति हम देखें अगर तो डिंडोरी ये रहा और यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग 30 जो है नहीं गुजर रहा है। तो यहाँ पर डिंडोरी दिए होने की वजह से यह कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर अगर मंडला जिला होता तो यह कथन बिल्कुल सही हो जाता। वहीं अगर बात करें तो यह उत्तराखंड को आंध्र प्रदेश से जोड़ता है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही है, यानी कि ये वाला जो कथन है ये बिल्कुल सही कथन है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा केवल 2 हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हर एपिसोड की तर्ज पर इस एपिसोड में भी अभ्यास प्रश्न है। अभ्यास प्रश्न को पढ़ने से पहले खबर को देख लेते हैं। खबर है, मुरैना में अब ड्रोन से होगी अवैध खनन व परिवहन की निगरानी। मुरैना जिले की अगर हम बात करें तो इस जिले में चंबल नदी की वजह से बहुत सारे खड्डों का निर्माण हो चुका है। और अगर नदी की स्थिति की बात करते हैं तो नदी की स्थिति होने की वजह से वहां पर बालू उत्खनन और खनन से संबंधित जो क्रियाएं होती वो काफ़ी ज़्यादा अवैध स्तर पर होने लगी है, जो कि प्रशासन के लिए एक चिंता का विषय बना हुआ है। और इस समस्या से निपटने के लिए अब इसकी निगरानी ड्रोन से की जाएगी। तो सवाल बनाया गया है, Dewari echo घड़ियाल केंद्र में घड़ियाल के अलावा किस अन्य जीव का संरक्षण किया जाता है? विकल्प है कछुआ, महाशीर, चौसिंगा या मगरमच्छ। तो ये चार विकल्प दिए हुए हैं, क्या सही विकल्प होगा? इसका सही विकल्प ढूंढिए और कमेंट सेक्शन में अपने उत्तर को दर्ज करिए। तो हमें उम्मीद है कि आज के एपिसोड से हमने जिन सवालों के ऊपर चर्चा की है, जिन तथ्यों और सूचनाओं के बारे में चर्चा की, वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण होंगे। यदि आपका कोई प्रश्न है, कोई सुझाव है जिससे कि अपने एपिसोड को और बेहतर तरीके से आप सभी तक पहुंचाया जा सकता है, तो आप सभी सादर आमंत्रित हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नई खबरों के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।